विडियो रिकोडिंग के लिए इस्टेंड बनाएंगे इसकी साहिता से हम विडियो रिकोडिंग करेंगे और इसमें केक्या तूल्स की आऊशकता पड़ेगी उसके लिए मैंने वीडियो में पहले से बता रखा है उसके लिए हमें एक हेग्जाफ्रेम फतोडी मेजिन टेप और स्कूर ड्राइवर प्लाइ का टुकड़ा और प्लाइ की पट्टी उसके साथ ही एक चोकोर साइज का प्लाइ का टुकड़ा जो कि हमारे सपोर्टिंग के लिए काम आएगा निम्नोजरो और तूल्स के माधियम से हम स्टेंड बनाएंगे मोबाइल वीडियो रिकोर्डिंग स्टेंड के लिए सबसे पहले हम प्लाइ की पट्टी को मेजरमेंट करके हेग्जा प्रेम की साहिता से कटिंग करेंगे कटिंग के लिए हम सबसे पहले मेजरमेंट करेंगे और camera को set up करके measurement करेंगे कि हमारा camera किस measurement पर side view pixel के साथ set हो रहा है और जो हमारा जो भी meter है वो अच्छी तरह से दिकाई दे रहा है तो उसके लिए हम mobile को camera को in properly तरकिये से रख के एक बार measuring के लिए हम set up करेंगे सेट अप के लिए पहले मेजर टेप के माइडियम से हम मेजर करेंगे कितने हLED केमरा है जोहएं व्यू में आरहा है तो इसके लिए हम मेजर कर लेते हैं जैसा कि आपको वीडियो के अंदर दिखाई दे रहा है मेजरिंग टेप से मैंने मेजर किया है तो यहाँ पर आपको 350 mm पर हमारे जो वीडियो की पिक्सल लेंद है वो सई से सेट हो रही है तो मैंने यहाँ पर 350 mm पर इसको कटिंग किया है कटिंग करके फिर मैंने जो हमारा प्लाई का टुकड़ा था उस पे मैंने इसको कील की साहिता से कील की साहिता से मैंने इसको फिटिंग किया है इसमें मैंने तीन किले मारी है तीनों किलो को यहाँ पर हतोड़ी के माध्यम से ठोक कर इस स्टेंड को खड़ा किया है फिर मैंने उपर के लिए जो जहाँ पर हम मॉबाइल को सेट अप करेंगे उसके लिए हमने इसको भी मेजर करके और मॉबाइल के केमरे को सेट अप करके इसकी कटिंग की है कटिंग करके फिर हमने यहाँ पर दो कील के माध्यम से इसको fix कर लिया है और जब fix हो गया है तो हम एक बार इस पर camera रख के देखते हैं कि हमारा camera है वो सही तरह से setup हो रहा है तो मैं एक बार mobile का camera on करके रखता हूं तो इस तरह से हम mobile का camera को setup करके हम rubber band को माधियम से इसको fix कर लेंगे rubber band को हम यहाँ पर ऐसा setup करेंगे जिससे कि हमारे touch screen पर किसी भी तरह की कोई problem नहीं आई rubber band के माधियम से हम इसको properly fix कर लेंगे और फिर हम video recording करेंगे तो दोस्तों इस तरह से हम mobile stand बना सकते हैं अगर अगर हम इसको और finishing देना चाते हैं तो हम इसके उपर color कर सकते हैं या इसके उपर insulation के लिए paper चिपका के हम इसको अच्छा सा safe दे सकते हैं नीचे भी हम अच्छा सा paper लगा के इसको अच्छी safe दे सकते हैं तो इस तरह से हम घर पर ही mobile का video recording stand बना सकते हैं उमीद है यह video आपको बहुत पसंद आएगा video पसंद आया हो तो ज़्यादा ज़्यादा like करें अपने दोस्तों के साथ share करें धन्यवाद करें आप करें वाईब संद आया हिखता आपको ज़्यादा आपको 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 हिवल कुल्पान आपको का